आज मैं क्लास फिफ्ट से चैप्टर फॉर्टी लेकर आया हूँ वें दो अर्थ शूप जब दर्ती हिलने लगी अ बैड ड्रेम एक भूरा सपना बचाओ बचाओ मुझे बचाओ आओ आओ इस तरह की जो है लोगों की वाज आ रही थी हर जगा से तो जो धर्ती है वो हीने लगी थी और लोग इदर-उदर भाग रहे थे तो बहुत जोड़ों से ओबाज़ें आ रही थी और ये वास सुनकर मदर उट गई थी और वो आई अच्छे एड़ेंज आइप पकड़ लिया एड़ वो एक बहुत बुरा सपना था जे जो इसको हुए शे साल हो गए हैं अब बट इन पर मेरी जो ये सपना है जब में सोती हूं तो तब भी मुझे ऐसा लगता है कि दर्थी हिन्नी लग जाती है मैं हूँ जस्मा मैं जाती हूँ कुछ एरिया उफ गुजरात में 11 साल की हूँ एंड जब अर्थी काया था तब 11 साल की थी एंड इट वोज 26 जैनुरी 2001 तो इस समय अर्थी कुछ काया था विलेज में हर लोग बच्चे ओल्ड मैन सब जो है टीवी में परेड देख रहे थे तो सड़नली जो है दर्ती हिलिल अपड़ी तो लोग जो है बहुत जार डर गे थे और इदर उदर भागने लगे किसको ने पता था कि क्या अब क्या होगा और क्या करेंगे तो बहुत टोटली पैंक हो रहा था वहां पर एंड कुछी मिन्टों में जो पूरा विलेज है वो बिखरा पड़ा था और जो बहुत चीजे थी जैसे कपड़े पोड्स जो दाने खाना जिस सब कुस जो है स्टो पूरा सोच रहे थे दो चीजों के वारे बिज बचा एंड को कासी बचाया जाए जो की चीजों में क्रैप हैं इंब्च में फसे हुए उनको कैसे बचाय और दूसरा यह कि जो जिनको चोट लगी हैं हैं कैसी देख़़किये तो विलेज को भूरा था वीलेज होस्पेट जादा बुरी तरह से जो उनको चोटें लगी थी तो जो मेरी लाग भी थी वो भी फ्रैक्चर हो चेगी थी वो भी उसकी अड़ी को तूट चेगी थी तो डॉक्टर जो हैं प्रिट्र पीपल विद्धियागा विलेजर्स डॉक्टर ने कैल जो वेजर्स थे विलेज में लो बरीड हो गए थे एंड मेरी मज़र जब जेखो रोती रहती थी हर समय एंड उनको देखे में में रो बढ़ती थी एंड जो पूरा विलेज था वो साड था एंड डिस्टरॉब था जो मोटा भाबू का जो हाउस था जो सरपंच थे इस विलेज के उनका घर इतना जादा नहीं हुआ था तो वो जो है राइस और वीट जो है चावल और वीट जो है वो अपनी गुदाओं से लोगों को दे दिये करते थे तो बहुत दिन हो गए तो जो विलेज वूमेन थी मोटा बाबू के जो हाउस में खाना बनाती थी तांकि इस अब इमेजिन कीजिए कि सब्सक्राइब हो तो यह पूरा तरह से फियर था जो रातों को झेलना पड़ता था हर समय हम यह डरते रहते हैं कि अब कोई और अथक्विक ना आ जाए अब जो है एल्प करने वाले जो है अब आ चुके थे तो बहुत दिनों बाद कुछ पीपल थे स्टीटी से शेहरों से जो की आये थे यहां देखने की क्या हुआ था तो फूड लेकर आए खाना लेकर आए द्वागया लेकर आए लेकर आए तो सभी जो है उस चीजों का ल अब बहुत अलग तरह के क्लोज से कपड़े थे उस तरह के कपड़े हुने पहले कभी नहीं पहने थे जो लोग थे वो अलग अलग ग्रूब्स के थे सिटी के जो की हैल्प करने ऐसे टैंट्स देने आए थे एंड हम प्लास्टिक टैंट में रहे सर्गी मंस में जो की अब बहुत बाते करते थे तो सुझेशन देते थे कि कैसे आपको घर बुनाने चाहिए और ऐसे नहीं बनाने चाहिए तो इंजीनियर और आट डिडक्स से उनने बताया कि यह जे घरों की जो डिजाइन्स हैं यह अर्थक्रिक से बचा सकते हैं तो उनने यह जो है डिजाइन्स देखे विलेजर ने अन्ड रिचा आथिक नहीं होते पर जो लोग है वो बहुत ज़ाइर डर हुए थे तो इननने हैं कि अगर लोग विचा के गावुसें बना दें हमारे विलेज में तो और फॉर्ण तो इस तरह से हमारा हाल नहीं होगा। विलेचे ने सोचा कि हमें इस तरह की हाउस बना लें चाहिए उनकी मदद से और दे ग्रूप बिल्ड बिल्ड विलेच स्कूल जो बना लिया। विलेच साथ मिलकर बताया दुबाया से विलेच बनाने के लिये। कुछ लोग थे खोद रहे थे पॉंड से कले लेकर आरे थे तो विलेच लेकर रहे थे तो विलेच बना लिये। क्ले को काहों के डंग से गोबर से मिक्स करके बड़े बड़े वो बना लिये। एक दूसरी को पर रखतेगे ताकि वोल्स मना सके कहां तो बना सके। फिर जो वोल्स को हमने वाइट वोश किया और जो डेकरेट किया बीटिफुल डिजाइन से और स्मॉल पीसिस ऑफ मिरर। चुछड़े जो मिरर के पीसिस है उनसे हमने वो सजाया भी पूर्दर थैज रूफ हमने जो है रूफ में जो है थैज रूफ लगाई जो की ओविसली स्ट्रॉंग रूफ होती है नावर जो अब हमारे जो हाउसिस थे वो शाइन कर रहे थे डाइमेंड की तरह रात को बेस करते हैं तो यहां पर यह देखिए यह स्पेस पर एक इमेज ली गई है कि एक लड़का टेस्क के नीचे बैठा हुआ है तो यह भी एक प्रैक्टीज ही है कि जब आप घर में हो तो आप कैसे अर्फ़क से बच सकते हो अगर आप अगर करते की का जलसे बाहर निकलना चाहि करते हैं वह स्थखतम हुगा अब यहां पर हम वीडियो देख लेते हैं कि आप कैसे जो है अथक्वी देख लेते हैं वहाली हम वीडियो देख लेते हैं। So let's get started. Guys, आज में क्लास 5 से... अजल्ट, qualified architects, and, structural engineers, to make. In, highly seismic areas, the use of mud, or, timber, for constructing houses, is better, than, using heavy construction key proofs, as light, as possible, to avoid, severe damage. Fix, the cupboards, and, shelves, to the walls, so that, they do not fall, easily, during tremors. Hang, the wall clocks, photo frames, water heaters, etc., thoughtfully, so that, they do not fall, on you, during the position, of the clock, and, painting, in the given picture, is not correct. Avoid doing this, for safety reasons. All buildings, should have, firefighting, equipments, in working order, because, some buildings, may catch fire, due to, an earthquake. If you are, at home, at, the time, of tremor, take shelter, under a table, and, stay there, till the shaking stops. Stay away, from, tall, and, heavy objects, that may fall, on you. If, you are in bed, then protect, your head, with a pillow. If, you are outdoors, try to find, a clear spot, away from tall buildings, trees, and, power lines. Drop, to the ground, if, you are in a car, do not come out, till, the tremors, stop.